दोस्तों, अगर आप फ्लिपकार्ट डिलीवरी बॉय बनना चाहते हैं, अगर आपको पता नहीं है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, इसमें आपको कितना पैसा मिलता है, कितनी सैलरी मिलती है, हमें इसके लिए कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए, क्या योग्यताएं होती हैं, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है दोस्तों ए टू जेड। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहिए अंत तक। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं कि हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, दसवीं का मार्कशीट होना चाहिए, आप कम से कम दसवीं पास होने चाहिए। साथ ही साथ आपके पास पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ड्राइविंग लाइसेंस के बिना आपका यहाँ पर काम नहीं बनने वाला है दोस्तों। तो इसीलिए अगर लाइसेंस नहीं बनवाया आपने तो बनवा लीजिए अगर आपको यह जॉब करनी है तो। इसके अलावा दोस्तों गाड़ी के जो कागजात होते हैं, आपको बाइक भी यहाँ पर चाहिए होगी दोस्तों। आप बाइक से ही तो डिलीवरी करेंगे, जो भी आपको डिलीवर करना होगा सामान, आप गाड़ी से ही काम करने वाले हैं, बाइक से या फिर स्कूटी से, तो उसका भी आपके पास कागजात होने चाहिए। जो भी उसके कागजात होते हैं वो आपके पास होने चाहिए। तो दोस्तों मैंने आपको जितनी भी डॉक्यूमेंट्स बताए वो सब आपके पास होने चाहिए, तब आप इस जॉब को जो है पा सकते हैं। आपके पास दोस्तों ड्राइविंग लाइसेंस होना ही चाहिए और आपके पास बाइक या स्कूटी होनी ही चाहिए और आप इस जॉब को पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि आखिर हमें सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो देखिए दोस्तों, सैलरी के बारे में अगर मैं बात करूँ तो शुरुआती दौर में बारह हज़ार से लेके सोलह हज़ार रुपये के बीच में मिलती है, यानी कि आपको ग्यारह बारह हज़ार रुपये से लेके सोलह हज़ार रुपये के बीच में आपको मिलने वाली है दोस्तों। कोई फिक्स नहीं है, लेकिन हर इलाके के हिसाब से अलग अलग होता है। आपको बारह हज़ार भी मिल सकता है, तेरह हज़ार भी, चौदह हज़ार भी, ग्यारह हज़ार भी मिल सकता है। तो ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, अलग अलग जगह का अलग अलग रेट होता है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों सैलरी दो टाइप से मिलती है। पहले नंबर तो आप सैलरी बेस पर काम करेंगे, यानी कि आपको फिक्स रहेगा कि महीने में आपको बारह हज़ार मिलेगा और आपको जो है पार्सल डिलीवर करने होते हैं। दूसरा नंबर पर यह आता है दोस्तों कि आप पार्सल बेस पर भी काम कर सकते हैं, यानी कि आप कितने पार्सल डिलीवर करते हैं उस हिसाब से आपको पैसे मिलेंगे। जैसे कि मान लीजिए आपको एक पार्सल पर बारह रुपये मिलते हैं, उस हिसाब से आप जितने भी पार्सल डिलीवर करेंगे आपको उतना पैसा मिलने वाला है दोस्तों। तो एक सैलरी बेस पर काम किया जाता है और दूसरा पार्सल बेस पर, तो दोनों में से आप कोई भी जो है कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ जो है सैलरी बेस पर भी काम करें, आप जो है पार्सल के ऊपर भी काम कर सकते हैं। आप जितने भी पार्सल डिलीवर करेंगे उतना आपको पैसा मिलेगा। तो ये दो तरीके होते हैं यहाँ पर पैसे कमाने के, सैलरी कमाने के। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आवेदन कैसे करें इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप जहाँ भी इसे करना चाहते हैं वहाँ आपको जो है पता करना पड़ेगा कि वहाँ खाली है कि नहीं। देखिए दोस्तों, हर जो भी फ्लिपकार्ट सेंटर होता है वहाँ आपको जाना पड़ेगा। फ्लिपकार्ट सेंटर जहाँ ऑफिस होती है आपको वहाँ जानी पड़ेगी और वहाँ आपको जाकर पता करना पड़ेगा कि वहाँ कोई पोस्ट खाली है कि नहीं किसी डिलीवरी बॉय का। तो वहाँ आपको जाकर पता करना पड़ेगा और दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना पड़ेगा और आपको उसके लिए दोस्तों पाँच सौ रुपये भी फीस देना पड़ता है। दोस्तों अगर मान लीजिए वहाँ पोस्ट खाली है, अगर वहाँ डिलीवरी बॉय की पोस्ट खाली है तो आपको आसानी से जॉब मिल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है।
लेकिन अगर वहाँ पोस्ट खाली नहीं है तो वहाँ जब खाली होगा तब आपको मिल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। इतना ज़्यादा कोई बहुत ज़्यादा झमेला नहीं होता है दोस्तों। बस आपके पास जो सिंपल दस्तावेज होते हैं, जो ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह होते हैं, वो आपके पास होने चाहिए। आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड जो बेसिक चीज़ें होती है वो होने चाहिए और आपको आसानी से जो है वहाँ पर job मिल जाता है। दोस्तों बहुत लोगों का सवाल होता है कि आखिर हम डिलीवर करेंगे तो हमें पेट्रोल खर्च मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। देखिए दोस्तों, जो सैलरी मिलती है वो तो मिलती ही है, लेकिन जो पार्सल हमें डिलीवर करने होते हैं अपने बाइक से, कोई भी दोस्तों अपना पेट्रोल तो लगाएगा नहीं, क्योंकि पेट्रोल दो-, दोस्तों ऐसे भी बहुत महंगा है। तो अगर पेट्रोल अगर खुद का लगाना पड़ेगा और job करनी पड़ेगी तब तो कुछ बचेगा ही नहीं आपके पास, सारा पैसा आपका जो है पेट्रोल में ही चला जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों वहाँ पर आपको जो है पेट्रोल का खर्च भी मिलता है दोस्तों। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, जितना भी आपका जो है बनता है आपको वो पैसा दे दिया जाता है आपका खर्च। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बाइक नहीं मिलता है, आपके पास खुद की बाइक होनी चाहिए तब आपको यह job मिलेगी। दोस्तों जब आपको यह job मिल जाती है तो आपको ट्रेनिंग करनी होती है, दो तीन दिन आप सीखते हैं, इसके बाद आप job में लग जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर सीखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ज़रूरी होता है। अगर आप नहीं सीखते हैं तो आप यह काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें होती है जिनको आपको जानना होता है, कैसे डिलीवर करना है, कैसे मोबाइल में उसको ऐड करना है, ये सब कई सारी चीज़ें होती है दोस्तों, तो इनको आपको जानना ज़रूरी होता है। तो वहाँ पर आप जो है आसानी से सीख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। जो डिलीवरी बॉय होते हैं आप उनसे ट्रेनिंग ले लेते हैं, वहाँ आपको ट्रेनिंग मिल जाता है दो तीन दिन का और आप जो है job ज्वाइन कर लेते हैं। इसके अलावा दोस्तों, दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि दोस्तों यह job बहुत ही ज़्यादा मेहनत वाला है। अगर आप यह सोचते हैं कि यह बहुत ही आसान काम है तो यह इतना का, काम भी आसान नहीं है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर समय का अभाव होता है, आपको जल्दी जल्दी पार्सल डिलीवर करने होते हैं, बहुत सारे लोग फ़ोन नहीं उठाते हैं, तो ऐसे में बहुत सारी समस्याएं आती हैं। बारिश कभी होने लगती है, कभी धूप बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाता है, तो आपको फिर भी काम करना होता है यहाँ पर। यानी कि दोस्तों यहाँ पर हम कुल मिलाकर कहें तो यह काम वाकई में मेहनत वाला है, जिम्मेदारी वाला है और साथ ही साथ दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है यहाँ पे। अगर आप सोचते हैं कि यह job इतना आसान है तो नहीं, आपको दिन भर बाइक चलाना होता है, लोगों से मिलना होता है और जो है पार्सल डिलीवर करने होते हैं और कई सारी समस्याएँ भी आती हैं बीच बीच में। तो दोस्तों सैलरी मिलती है, लेकिन ये दोस्तों यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों यह job आसानी से मिल जाती है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो कि चार छः महीने करके, दो महीने एक महीने करके job छोड़ देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि यह job बहुत मुश्किल वाला है, बहुत सारे लोग नहीं कर पाते हैं, तो वह एक दो महीने में ही छोड़ देते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।